नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? मैं आशा करता हूं कि आप सभी ठीक होंगे। दोस्तों आज की जो वीडियो है, जैसे कि आप लोग थंबनेल से समझ ही गए होंगे, ECM रिपेयरिंग की ट्रेनिंग आपको करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए, ये टॉपिक हम लोग क्यों कवर कर रहे हैं, उसका रीज़न ये है कि बहुत सारे ऐसे टेक्नीशियन भाई हैं जिनको, अ, ECM रिपेयरिंग का कोर्स तो करना है, लेकिन आज बहुत कंफ्यूजन क्रिएट हो गया है। तो कंफ्यूजन किस बात का क्रिएट हो गया है कि कहाँ जाएं, कितने दिनों के लिए जाएं, टेक्निकली आपको, क्योंकि एज ए टेक्नीशियन हमको नॉलेज नहीं होती है उस चीज़ के बारे में, कितना ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग इंफॉर्मेशन कलेक्ट करें। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग इंटरनेट पे ऐसे जो जानकारी मिली है उस जानकारी को समझ लेते हैं। कई बार ऐसे फैंसी वर्ड यूज़ किए जाते हैं आपको लुभाने के लिए, जिससे कि आप वो काम करने के लिए या सीखने के लिए चले जाते हैं। और बहुत सारे ऐसे टेक्नीशियन हैं जिनको फ़ायदा नहीं हुआ है। एंड आप खास करके जो हमारी ऑडियंस है, जो हमारे चैनल पे रेगुलर हमारी वीडियोस देखते हैं, उसमें से बहुत सारे हमें कॉल आए हैं और उन्होंने हमें ये एड्रेस किया है इस इशू को कि भाई सर मैंने ट्रेनिंग ली है लेकिन मुझे फ़ायदा नहीं हुआ है, हमें फ़ायदा हो रहा है ज़्यादा आपकी वीडियोस देखकर। तो देखिए आज के इस वीडियो में ये सारे टॉपिक्स और ये सारे डाउट और क्वेरीज आपकी क्लियर कर दूंगा। आपको क्या करना है, चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कीजिए। देखिए आप में से लगभग 50% से ज़्यादा लोग हैं जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो देखिए आप लोगों को अगर हमारा काम पसंद आता है, आपको अगर हमारी वीडियोस वगैरह पसंद आती है, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इसमें ये बिल्कुल आपके लिए फ्री है, लेकिन आप जब हमें सब्सक्राइब करते हैं तो हमारा बहुत हौसला बढ़ता है और हमें भी काम करने की बहुत इच्छा हो जाती है और आप तक वीडियो लाने की इच्छा होती है। तो देर नहीं करते, चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं। तो देखिए ECM रिपेयरिंग की ट्रेनिंग में अगर आपको आना है, मैं अपने बारे में बात करता हूं, मैं किसी और के बारे में बात नहीं करूंगा। अगर हमारे पास आपको ट्रेनिंग में आना है और आपके मन में हज़ार सवाल हैं, तो वो सवालों का मैं आज की जो हमारी वीडियो है उसमें मैं आपको जवाब दे रहा हूँ। देखिए सबसे पहला जो सवाल आता है, ट्रेनिंग में क्या-क्या सीखने के लिए मिलेगा। अब ये जो सवाल है ना, ये थोड़ा सा ट्रिकी सवाल है। Let's say example हम कहते हैं कि भाई आपको ECM repairing hardware software दोनों कंप्लीट तरीके से सीखने के लिए मिलेगी। ये हो गया बेसिक डिस्क्रिप्शन। बेसिक डिस्क्रिप्शन का कहने का मतलब क्या है कि मैंने एक सिंगल लाइन में ECM हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर की कंप्लीट ट्रेनिंग मिलेगी, एक, एक लाइन में मैंने आपको बता दिया। अब इसके बाद आता है जब कोई पर्सन को थोड़ी नॉलेज होती है, जैसे कि अगर आप में से किसी को नॉलेज है तो आप उसमें और डीप पूछना चाहेंगे। अब इसमें अगर डीप का मैं एक्सप्लेनेशन करूं तो ECM में बहुत सारे, देखिए कि जैसे हमारे पास में ये ECM रखे हुए आप देख ही सकते हैं, सारे ECM हैं यहाँ पर। तो ECM में हार्डवेयर का मतलब क्या है, हार्डवेयर की ट्रेनिंग मतलब क्या। अब हार्डवेयर की भी दो ट्रेनिंग होती है, एक होती है हैंड्स ऑन प्रैक्टिस दूसरी होती है आपकी कंपोनेंट की ट्रेनिंग। हैंड्स ऑन ट्रेनिंग का मतलब क्या होता है कि इसके ऊपर जो कंपोनेंट्स हैं इनको शोल्डरिंग एंड डी शोल्डरिंग करने का अपना एक मेथड होता है। आपकी आई रोम जो है, जो मेन एमसीयू है, उसकी शोल्डरिंग और डी शोल्डरिंग करने का तरीका अलग, आपके ट्रांजिस्टर को शोल्डरिंग और डी शोल्डरिंग करने का तरीका अलग, सेम टाइम पे पिन आउट्स को शोल्डरिंग और डी शोल्डरिंग करने का तरीका अलग। हार्डवेयर में एक और ट्रेनिंग कवर होती है जो होती है कि आपके ये जो ECM है उसको किस तरह से खोला जाए। बहुत सारे हमने ऐसे वीडियोस देखे हैं जिसमें पूरी बहुत ही बुरी तरीके से ECM को खोला जाता है। अब देखिए, अगर आप ये देख पा रहे होंगे तो ये ECM हमने खोला हुआ है, लेकिन ये कहीं पे आपको पता नहीं चलेगा कि ये ECM में कहीं पे भी आपको किसी तरीके का दाग या कहीं पे स्क्रू ड्राइवर का निशान देखने के लिए नहीं मिलेगा। मैं जूम करके आपको दिखा दूंगा। तो ये है हार्डवेयर की ट्रेनिंग। हार्डवेयर की ट्रेनिंग में एक और एक चीज़ इंक्लूड होती है और वो होता है कि आपका इसमें इसको टेस्ट करते वक्त कौन से टूल इस्तेमाल होंगे, यानी टूल की भी ट्रेनिंग करनी पड़ती है। जैसे आपका हीटर ब्लोअर है तो ब्लोअर के टेम्परेचर को किस तरह से मैनेज करना है, आपका शोल्डरिंग आयरन है, डी आपको डी शोल्डर करना है तो विक जो होती है उसको किस तरह से इस्तेमाल किया जाता है। मैं बहुत ही डिटेल में जा रहा हूँ, ठीक है। और साथ के साथ आपका फ्लक्स है तो फ्लक्स कौन सा इस्तेमाल करना चाहिए, कितना इस्तेमाल करना चाहिए, फ्लक्स का क्या इस्तेमाल होता है, क्यों यूज़ किया जाता है, हमारा जो ये कंपोनेंट है ये कंपोनेंट कितना टेम्परेचर झेल सकता है, कम कितने टेम्परेचर पे जाने के बाद में जो कंपोनेंट है वो वर्किंग कंडीशन में नहीं रहता है, ये सारी भी ट्रेनिंग हार्डवेयर के अंदर कवर होती है। इसी के साथ साथ मल्टीमीटर का इस्तेमाल, मल्टीमीटर का इस्तेमाल बोर्ड पे किस तरह किया जाएगा वो एक अपने आप में एक कला होती है, ठीक है। अब ये हो गया, यहाँ तक हम कहते हैं जहाँ पे आपने हार्डवेयर में सारी ट्रेनिंग आपकी कंप्लीट हो गई। लेकिन ये हार्डवेयर की ट्रेनिंग शुरू होने से पहले एक जो ट्रेनिंग सबसे इंपॉर्टेंट होती है वो होती है कंपोनेंट की ट्रेनिंग, जो मैंने आपको बताया। अब ये जो कंपोनेंट की ट्रेनिंग है, कंपोनेंट की ट्रेनिंग में आप यहाँ पे देख सकते हैं अलग-अलग टाइप के आपको कंपोनेंट्स यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। ये जो कंपोनेंट्स हैं अलग-अलग टाइप के, इन कंपोनेंट्स में अलग टाइप होने से उनके टेस्टिंग का तरीका, उनकी वैल्यूज़ और उनके शोल्डरिंग डिसोल्डरिंग का तरीका बदल जाता है। तो कंपोनेंट को समझना बहुत ज़रूरी होता है। रेजिस्टर्स कितने टाइप के होते हैं, डायोड कितने टाइप के होते हैं, उनको कैसे पहचाना जाएगा, कैपेसिटर्स कितने टाइप के होते हैं। हमने कैपेसिटर को लेके तो खैर एक वीडियो बनाई है, अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो आई बटन के ऊपर पूरी तीन वीडियोस पड़ी हुई है, पूरी सीरीज है वो, तो वो आप लोग जाके देख लीजिएगा, आपको अंदाज़ा आ जाएगा कि ट्रेनिंग हमारी किस तरीके की हम लोग देते हैं। इसी के साथ साथ तो ये ऑसिलेटर भी बोलते हैं हम लोग, ऑसिलेटर हो गए, ये, ये क्या काम कर रहे हैं, क्यों बोर्ड पे लगाए गए हैं, ये सारी जानकारी भी आपको इस ट्रेनिंग के अंदर मिलती है।
ठीक है, अब बात आती है कि ये ट्रेनिंग आपकी कितनी रेलेवेंट है। रेलेवेंट का मतलब कि आपके लिए कितनी ज़रूरी है। कई बार ऐसा होता है कि सर हमारा बेसिक क्लियर है, हमको एडवांस करना है। तो बेसिक क्लियर का क्या मतलब होता है? बेसिक क्लियर का मतलब ये होता है कि आप या तो इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियर हैं या फिर आपने इलेक्ट्रॉनिक्स की ट्रेनिंग ली है कहीं से डिटेल में। अगर किसी के पास में इलेक्ट्रॉनिक की कंप्लीट ट्रेनिंग है तब उसका बेसिक क्लियर है, वरना उसका बेसिक क्लियर नहीं होता है। और अगर एक चीज़ याद रखिए, आप अगर हम इस तरह से सिखाएं कि भैया देखो ये दो ECM है, एक खराब वाला रखो साइड में, एक अच्छा वाला साइड में रखो और दोनों के कंपोनेंट को साइड बाय साइड चेक कर लीजिए, पता चल जाएगा कौन सा कंपोनेंट खराब है, वो कंपोनेंट चेंज कर दीजिए और वो प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर इस तरह से सिखाया तो अगर कोई नया बोर्ड आएगा, जैसे एग्जांपल के तौर पे ये वाला बोर्ड है, मैंने आज इसको लॉन्च के जो हेक्स प्रोग आता है लॉन्च में, उससे मैंने पूरा आई रोम और ई प्रोम कंप्लीट रीड करके बैकअप लिया है, ठीक है। लेकिन ये बोर्ड चालू नहीं है, अगर आप देख सकते हैं इसके ऊपर कहीं पे शोल्डरिंग नहीं है, किसी तरीके का कोई डैमेज इसके ऊपर नहीं है, तो वो रीड राइट हो गई है, यानी कि हमारा एमसीयू और हमारा ई प्रोम दोनों बढ़िया काम कर रहे हैं, मगर बोर्ड चालू नहीं है। अब बोर्ड के ऊपर कोई शॉर्टिंग नहीं दिखाई दे रही है, एमसीयू काम कर रहा है, ई प्रोम काम कर रहा है, तो क्या करना होता है? तब हमको करना पड़ता है लाइन ट्रैकिंग। और लाइन ट्रैकिंग समझने के लिए आपको सर्किट बनाने आना चाहिए, आपको स्कीमेटिक बनाने आना चाहिए। स्कीमेटिक बनाने के लिए कंपोनेंट की ट्रेनिंग बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो इस तरह से हुआ क्या कि हमने एक बहुत ही परफेक्ट मेथड में हम हमने आपको सिखा दिया। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि कोई शॉर्टकट आपको मिले, तो इसी शॉर्टकट के चक्कर में बहुत सारे लोगों को नुकसान हो रहा है। तो अगर आपको लगता है मेरी बातें सुनने के बाद में कि ये जो है इनका प्रोसेस थोड़ा सा लंबा है, ये मैंने हार्डवेयर में ही बताया आपको, तो फिर आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको आना है कि नहीं आना है, राइट है। दूसरा चीज कि अब बात आती है सॉफ्टवेयर के मामले में। अब सॉफ्टवेयर के मामले में कोडिंग और प्रोग्रामिंग को बहुत ही गलत तरीके से बताया जाता है। कोडिंग और प्रोग्रामिंग बेसिकली यूज होती है जब हम पार्ट को चेंज करते हैं। कई बार ऐसा होता है कि बोर्ड जो है ना वो बनने की हालत में होता नहीं है, रिपेयर होने की हालत में नहीं होता है, तो ऐसे में हमको उसको चेंज करना पड़ता है। तो जब हम लोग इसको चेंज कर रहे हैं तो उस वक्त होगा क्या कि ये जो बोर्ड है इसमें से अगर मैं डेटा एक्सट्रैक्ट कर पाऊँ एमसीयू से, जैसे कि मैंने आपको बताया मैं कर पाया, तो मैं दूसरे बोर्ड में उसको डाल सकता हूँ, ठीक है। और इससे पार्टी को कोडिंग वगैरह नहीं करनी पड़ेगी गाड़ी के ऊपर जाके। अब कोडिंग क्या होती है, प्रोग्रामिंग क्या होती है, इसको डिटेल में हम आगे के किसी वीडियो में आपको समझाएंगे। कि अब इसके बाद आता है प्रोग्रामर कौन सा यूज़ किया जाए, के टैग यूज़ होता है, के टी एम बेंच यूज़ होता है। देखिए ये जो प्रोग्रामर्स है ना, ये एक्चुअली सिर्फ रीड और राइट करने का काम करते हैं। रीड राइट का मतलब ये है कि फाइल आपने यहाँ से उठाई और दूसरे वाले में डाल दी। अब ये जो रीड राइट आपने किया है इसको प्रोग्रामिंग नहीं कह सकते हैं। हम लोग कई बार फ्लैश फाइल डाल देते हैं, मॉडिफाइड फ्लैश फाइल डाल देते हैं, तब उसको प्रोग्रामिंग कहा जाता है। रीड राइट को प्रोग्रामिंग नहीं कहा जाता है। अब रीड राइट करना जो है वो आपकी एक्सपर्टीज नहीं होती है, वो एक्सपर्टीज होती है जो टूल आप इस्तेमाल कर रहे हैं उस टूल की एक्सपर्टीज होती है। तो अब आप डिसाइड कीजिए कि कोडिंग प्रोग्रामिंग का कोर्स आपने अगर किया है तो वो कोर्स टूल की एक्सपर्टीज पे जा रहा है। तो समझ लीजिए एग्जांपल के तौर पे आपने एक कोई महँगे टूल के ऊपर आपने ट्रेनिंग हो गई आपकी, हेक्स प्रोग के ऊपर आपकी ट्रेनिंग हो गई रीड राइट वाली। अब हेक्स प्रोग पे जब आपकी ट्रेनिंग हुई है ना, तो अगर आप जाते हैं ट्रेनिंग के बाद और वहाँ पे अपना काम शुरू करते हैं और किसी वजह से आपको प्रोग्रामिंग के टैग आपने ले लिया और के टैग से नहीं हो पाई, तो आपको लगता है कि वो टूल की वजह से हुई थी, ठीक है। इस तरह से आपका पूरा मोराल डाउन हो जाता है, आपका पूरा जो आत्मविश्वास है वो गिर जाता है कि मैं ECM रिपेयर नहीं कर पाया। देखिए, रिपेयर और प्रोग्राम या कोडिंग ये दोनों अलग चीज़ है, इनको आप मिक्स मत कीजिए। अगर आप रिपेयर करना जानते हैं तो हार्डवेयर तो कंप्लीट रिपेयर कर सकते हैं। चलिए, कई बार ऐसा होता है कि सॉफ्टवेयर के मामले में हमारे पास सॉफ्टवेयर अवेलेबल नहीं है तो मैं नहीं कर पाया, तब हम कस्टमर को ऑप्शन दे सकते हैं कि सर सेकेंड हैंड में मुझसे ले लीजिए, मैं आपको ये करके दे देता हूँ। अब बात आती है सेकेंड हैंड में ले लिया तो उसको प्रोग्राम कैसे करेंगे, पलटी कैसे करेंगे। तो कई बार कुछ बोर्ड ऐसे होते हैं जिनमें ई प्रोम की आईसी के अंदर ईमो का डेटा होता है, तो आप ई प्रोम की आईसी भी अगर आप पलटी करके दे देंगे उनको तो भी उनका काम चल जाएगा, लेकिन ये आपको जानकारी नहीं है तो आप कैसे करेंगे, ठीक है। ये भी एक कारण है जिसकी वजह से बहुत सारे जो टेक्नीशियन है टूल्स ना होने की वजह से, मैं बोर्ड आएगा तो समझ लीजिए ये बोर्ड आया मेरे पास, तो कई लोगों का एक क्वेरी होती है सर ECM आ तो जाता है, खोल भी लेते हैं, लेकिन देखा तो शॉर्टिंग नहीं है, अब कहाँ से शुरू करूँ समझ में नहीं आता है, ठीक है। तो वो हम सिखाते हैं किस तरह से कि आपको गाड़ी में भी ये पता करने आना चाहिए कि क्या प्रॉब्लम है गाड़ी में, क्या फॉल्ट कोड बन रहा है और उसके हिसाब से हम आगे काम क्या करना चाहिए। तो लाइन ट्रैकिंग करते हुए हम हर एक कंपोनेंट तक जाते हैं और कंपोनेंट की प्रॉब्लम नहीं मिली तो हम आईसी पे जाते हैं, आईसी की प्रॉब्लम नहीं मिली तो हम आगे ट्रैक करते हुए एंड तक जहाँ पे हमको प्रॉब्लम मिल गई वहाँ पे मिल जा, पहुँच जाते हैं। इस तरह से अगर सिर्फ बोर्ड देखकर रिपेयर होने लगा, यानी ऊपर शॉर्टिंग है तो रिपेयर करो, शॉर्टिंग नहीं है तो रिपेयर मत करो, ठीक है। तो इस तरह से तो प्रॉब्लम सॉल्व हुई नहीं, हमने ये किया कहाँ पे, ठीक है ना। तो ये है जिसकी वजह से पहली चीज़ कि क्या सीखने के लिए मिलेगा, तो मैंने आपको समझा दिया कि भाई क्या एक्चुअली में सीखना चाहिए। आपको कंपोनेंट की कंप्लीट नॉलेज होनी चाहिए डिटेल में। उसके बाद में आपका हार्डवेयर की ट्रेनिंग परफेक्ट होनी चाहिए, कौन से आईसी को, कौन से कंपोनेंट को कैसे निकालना है, शोल्डरिंग डी शोल्डरिंग कैसे करना है, जो टूल्स इस्तेमाल हो रहे हैं उसके अंदर जो कंज्यूमेबल इस्तेमाल हो रहे हैं उनको किस तरह से आपको यूज़ करना है, वो आपको कंप्लीट डिटेल में पता होना चाहिए। इसके बाद में एक सवाल होता है कि सर कितने दिन की ट्रेनिंग देंगे। अब देखिए ये जो सवाल है ना, ये थोड़ा सा अपने आप में एक चिंताजनक सवाल है। अब ये चिंताजनक सवाल मैं क्यों बोल रहा हूँ उसका रीज़न बताता हूँ मैं। ये टेक्नीशियन ट्रेनिंग प्रोग्राम है, हम लोग दोनों चीज़ें देख रहे हैं, समय और बजट। तो जब मुझे ट्रेनिंग करनी है तो मैं क्या देखता हूँ कि कहाँ पे मुझे ज़्यादा से ज़्यादा समय के लिए ट्रेनिंग दी जाएगी और कम से कम पैसा लिया जाएगा, यानी कम से कम फीस ली जाएगी। अब ऐसे में मैं ये दो पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से अगर मैं चूज़ करता हूँ तो मेरे लिए जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है वो प्रॉब्लम ये खड़ी होती है, तो ट्रेनिंग चाहिए हमको ज़्यादा से ज़्यादा और फीस हमें कम खर्च करनी है। अब देखिए एक चीज़ बता देता हूँ मैं आपको, अगर आप टेक्नीशियन हैं, अगर आप ऑटोमोबाइल में जॉब कर रहे हैं या आपका खुद का वर्कशॉप है, तो ये याद रखिए समय भी पैसा ही होता है। अगर आपकी महीने की इनकम, मैं कम से कम पकड़ रहा हूँ, अगर आपकी महीने की इनकम पंद्रह हज़ार रुपये है और आप दो महीने तीन महीने की ट्रेनिंग लेने के लिए जा रहे हैं तो पंद्रह हज़ार मल्टीप्लाई बाय उतने महीने, वो भी आपकी इन्वेस्टमेंट ही है, वो भी आपकी फीस में ऐड हो रहा है, वो याद रखिए। साथ ही के साथ जो फीस है वो फीस भी आपको उतनी ही देनी पड़ रही है जितनी सामने वाले डिमांड कर रहे हैं। तो समझ लीजिए एग्जाम्पल, किसी ने तीस हज़ार रुपये लिए, मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, किसी ने तीस हज़ार रुपये लिए, आपसे बोला कि भैया तीस हज़ार में मैं आपको ट्रेनिंग दे दूंगा, कंप्लीट पूरा सिखा दूंगा और आप जाके काम शुरू कर लेंगे। तो तीस हज़ार में आपने को बोल दिया दो महीने की ट्रेनिंग है। अब दो महीने पंद्रह हज़ार रुपये महीने की मेरी इनकम थी जो मैं छोड़ के गया हूँ। इस तरह से तीस हज़ार रुपये वो, तीस हज़ार रुपये ये, साठ हज़ार रुपये हो गए। अगर मुझे कुछ खाने का अपनी जेब खर्च होता है, भाई हम लोग टेक्नीशियंस हैं तो उसके अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती है जो हमको आदत होती है, जो हमको फुलफिल करनी होती है, वो भी खर्च हो रहा होता है हमारा। तो ये सारी चीज़ें होने के बाद में अब जब आप इतना खर्च कर बैठते हैं और उसके बाद जब आप रियलिटी में काम करने के लिए जाते हैं और आपके पास काम आता है और आप देखते हैं कि इसके अंदर तो किसी तरीके की शॉर्टिंग दिखाई नहीं दे रही है, तो फिर आपको ऐसा लगता है कि मैं अब क्या करूं, और यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। अब देखिए हमने इसका सोल्यूशन कैसे निकाला। हमने आपसे ये वादा किया कि आप एक महीने के लिए आइए, हम एक महीने में 250 घंटे की ट्रेनिंग करेंगे आपकी। ये एक महीना सुबह में हम साढ़े नौ बजे शुरू करते हैं और साढ़े छः बजे शाम को ख़त्म करते हैं। इसके दौरान आपको कहीं पे भी एक मिनट के लिए अकेला अनअटेंडेड नहीं छोड़ा जाता है, ट्रेनर आपके साथ में कंटिन्यू रहते ही रहते हैं, ठीक है। अब ये जो 250 घंटे हैं, इतनी बड़ी घंटों के हिसाब से ट्रेनिंग इस वक्त इंडिया में कोई नहीं दे रहा है। देखिए प्रैक्टिस के टाइम को आप ट्रेनिंग नहीं समझ सकते, मैं आपको समझाता हूँ क्यों। ट्रेनर आए, ट्रेनर ने बताया आधा घंटा बैठ के कि देखो पिन आउट को कैसे डी शोल्डर करना है, ठीक है, और आप वो डी शोल्डरिंग कीजिए। सबको आपको बोर्ड दे दिया और वो बोर्ड दे के वो चले गए। अब वो बोर्ड दे के जो चले गए हैं ना, बस उसके बाद में वो आए हैं दो तीन घंटे के बाद। इसके दौरान कुछ लोगों का फोकस होता है जो अपने काम में लगे होते हैं, कुछ लोग बीच में से डिस्टर्ब करना शुरू कर देते हैं और वो जो जिन्होंने डिस्टर्ब किया है, जिन लोगों का फोकस उतना सही नहीं होता है, उनका बेचारों का नुकसान हो जाता है।
ठीक है। अब अगर छः घंटे की ट्रेनिंग भी है, सात घंटे की ट्रेनिंग भी है, तो वो कितने घंटे की ट्रेनिंग मिली, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। हम क्या करते हैं, हमारा ये फुल टाइम जॉब है, तो ECM रिपेयरिंग ट्रेनिंग का जो हमारा कोर्स चलता है वो बहुत ही छोटी बैच, इंडिया की सबसे छोटी बैच समझ लीजिए, 10 से 12 लोग, उससे ज़्यादा नहीं लेते, उससे कम भी होते हैं तो हम चला देते हैं। हर महीने एक बैच चलती है। फ़ायदा क्या होता है, आपको 250 घंटे की पूरी ट्रेनिंग मिलती है। यहाँ से जाने जाने के बाद में आप तुरंत काम शुरू करते हैं, इस बात की हमारी जिम्मेदारी होती है। इस तरह से आप अपने काम से दूर नहीं है, अपने फैमिली से दूर नहीं है, और जाने के बाद में जो भी आपको चैलेंजेस फेस होते हैं हमेशा आपको सपोर्ट दिया जाता है। यही हमारी स्ट्रेंथ है और इसी कारण से इतना ज़्यादा कंपटीशन होने के बावजूद भी हम रेगुलर बैच चला रहे हैं और हमारी बैचेस फुल जा रही है, क्योंकि छोटी बैच है इस कारण से। हमें बड़ी बैच चलानी इसलिए नहीं है क्योंकि इंडिया में ECM के सही ट्रेनर मिलना बहुत मुश्किल है। अब मेरा कहने का मतलब सही ट्रेनर से क्या है उसको भी समझ लीजिए। सबसे पहली चीज़, हम टेक्नोलॉजी सिखा रहे हैं और टेक्नोलॉजी के लिए जो पर्सन सिखा रहा है उसको टेक्नोलॉजी को समझ में आना चाहिए, इसलिए उसकी इंजीनियर होना उसका बहुत ज़रूरी है। तो हम इंजीनियर, हमारे जो ट्रेनर है वो सारे इंजीनियर है। प्लस इंजीनियर होने से कुछ नहीं होता, वहाँ पे क्या है उनको थियरी नॉलेज होती है, उसका इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। तो हमारे जो ट्रेनर है उनका पाँच साल का इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस है। ऐसी टीम मिलना बहुत मुश्किल होता है, वो यहाँ पे आपको एडवांटेज मिल जाता है। ठीक है, अब बात आती है कि अगर आपको कोई डाउट है तो आप ट्रेनर को पूछ सकते हैं अपना हैंड रेज करके कि सर मेरा एक सवाल है, ये डाउट क्लियर कीजिए। वो डाउट आपका क्लियर करेंगे, उसके बाद ही आगे बढ़ेंगे। ट्रेनिंग के दौरान हम लोग एक्चुअल प्रॉब्लम वाले ECM लेकर आके उसकी प्रॉब्लम सॉल्व करके भी लोगों को बताते हैं, जिससे कि आपका भी एक कॉन्फिडेंस बना रहे कि नहीं भाई मैं ये जो प्रॉब्लम है इसको इस तरीके से मैं सॉल्व करूंगा। ठीक है, अब बात आती है कि कॉमन ECM पे सब ट्रेनिंग दे रहे हैं, तो हम क्या दे रहे हैं? हम दे रहे हैं ऑटोमोबाइल पीसीबीज की ट्रेनिंग, ऑटोमोबाइल पीसीबीज की, यानी कि यहाँ पे आपको सीखने मिलता है ECM, BCM, EPS, आपका METER, ये चार चीज़ें हम यहाँ पे आपको पक्के तौर पे सिखा के भेजते हैं। लेकिन जो आपकी ट्रेनिंग होती है वो होती है ऑटोमोबाइल पीसीबी के ऊपर, यानी कि पीसीबी ऑटोमोबाइल में किस तरह काम करते हैं, कितने टाइप के कंट्रोल यूनिट्स होते हैं, क्या हार्डवेयर रिलेटेड प्रॉब्लम आएगी, क्या सॉफ्टवेयर रिलेटेड प्रॉब्लम आएगी, ये सब हम लोग उसके अंदर बहुत ही डिटेल में कवर करते हैं, बरोबर है। जिसकी वजह से यहाँ से जाने के बाद हम लोग आपको कहते हैं कि भाई एक बोर्ड पे मत काम कीजिए, बहुत सारे बोर्ड पे काम कीजिए। जो भी आपको मिला, एटलीस्ट सॉफ्टवेयर अगर नहीं भी मिला तो भी आप हार्डवेयर पे तो काम कर सकते हैं, ये एक फ़ायदा आपको मिलेगा। ठीक है, अब एक और चीज़ जो लास्ट में आ जाती है, जहाँ पे बहुत सारे टेक्नीशियंस की ट्रेनिंग लेने के बाद भी गाड़ी रुक जाती है, वो है कि ये ट्रेनिंग के बाद में टूल्स की ज़रूरत पड़ती है, बिना टूल्स के हम ECM रिपेयर नहीं कर सकते। तो कितनी इन्वेस्टमेंट लगानी चाहिए? देखिए, अब इसमें क्या ना स्टेजेस होता है। स्टेजेस मतलब कि आपको क्या लगता है ट्रेनिंग के बाद आप कितनी इन्वेस्टमेंट लगेगी अगर आपको ECM रिपेयरिंग का काम शुरू करना है तो। मैं आपको आज ऐसा एक बात बता रहा हूँ जो इंटरनेट पे आज तक किसी ने बोली भी नहीं होगी और ना ही कभी किसी ने इसके बारे में सोचा होगा। मात्र तीस हज़ार रुपये खर्च करके आप अपना ECM रिपेयरिंग का बिजनेस शुरू कर सकते हैं। ट्रेनिंग के बाद आपको सिर्फ तीस हज़ार रुपये की इन्वेस्टमेंट आती है। मैं आपको इसी के साथ साथ एक स्टोरी सुनाना चाहता हूँ, आप वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए। कुछ महीने पहले एक अठारह साल का लड़का हमारे पास में आया, उसने बोला मुझे ट्रेनिंग लेनी है। मैंने उसको मना कर दिया कि भाई आप बहुत छोटे हो, जाइए थोड़ा एक्सपीरियंस लेकर आइए। लेकिन उसने ज़िद किया, वो हर महीने आता था, हर बैच के दौरान आता था कि सर मुझे लेनी है, लेनी है, लेनी है। खैर आखिर में हमने हमारे पास में एक बैच में सीट खाली थी तो हमने क्या किया, ठीक है भाई आ जाइए। वो लड़का आया, वो लड़के के डैडी से भी मेरी बात हुई, वो बिहार से आया हुआ था लड़का, उसके रिलेटिव्स बॉम्बे में रहते थे। बिहार में उनके डैडी से बात हुई, उन्होंने बोला कि सर हमारा खुद का वर्कशॉप है और ये जो वर्कशॉप है ना इसमें आ, हम मेरा लड़का मुझे लगता है कि कर लेगा। तो मैंने बोला ठीक है सर कोई बात नहीं, चलिए। उनके लड़के को हमने ट्रेन किया। ट्रेन करने के बाद में जब वो जा रहे थे तो उनके पिताजी ने बोला सर मुझे ना ये सारा काम करवाना है तो बता दीजिए क्या टूल लेने होंगे। मात्र हमने उन लड़के को बोला कि स्कैनर के साथ, स्कैनर आपका केटेक, यूपीए, ECM रिपेयरिंग के टेबल के टूल, ये सब का हमने पैकेज उसको जो बना के दिया वो सिर्फ फोर्टी एट थाउजेंड रुपीज़ में। ये लड़का यहाँ से गया और एक हफ्ते के बाद, एक हफ्ते के बाद में उसने ये पूरा पैसा रिकवर कर लिया। एंड उसका कारण ये था कि उसके डैडी का चलता हुआ गैरेज था, ठीक है। लेकिन अगर आपके पास ऐसा है कि आप पूरा नया शुरुआत कर रहे हैं तो हम आपको फोर्टी एट थाउजेंड भी नहीं कहते, हम कहते हैं तीस हज़ार से शुरू कीजिए। इसके बाद आता है कि कैन बॉक्स लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। कैन बॉक्स बनाना चाहिए, हमारे चैनल के ऊपर वीडियो पड़ी हुई भी है, अभी हम वीडियो बना देंगे कि उसको कैसे बनाना है, तो वो भी आप लोगों को मिलता रहेगा। तो ये सारी चीज़ें सोच के देखिए कि आप हमारे पास एक महीने के लिए आ रहे हैं, जो फीस हमें दे रहे हैं उसके दौरान आपको हॉस्टल भी मिलेगा, हॉस्टल मिलता है, लंच मिलता है, ब्रेकफास्ट मिलता है, आपको सर्टिफिकेशन, हमारा वैलिड सर्टिफिकेशन है, इंडिया में हमारा ही अकेला वैलिड सर्टिफिकेशन है, क्योंकि हमारा इंस्टीट्यूट सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट से रिकॉग्नाइज्ड है। हमारा सर्टिफिकेट इंडिया और इंडिया के बाहर 80 कंट्रीज में वैलिड होता है। हमारे स्टूडेंट आज कतर, ओमान, दुबई, यूके, प्राग, इन सब जगह पे हमारे स्टूडेंट्स काम कर रहे हैं। आज पहली बार हुआ है कि आज हमने अपने चैनल पे आके ये सारी चीज़ें बताई है, वरना हम इसको पब्लिकली नहीं करते क्योंकि उनकी भी प्राइवेसी का मसला होता है इस कारण से, ठीक है। अब ये जो चीज़ है ये आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट दे रही है, जो फीस आपसे ली हमने वो, उसके बाद में आपके खाने पीने का, तो ये हमने इंतज़ाम किया। और साथ ही के साथ जाते वक्त आपका जो भी बजट हो उस बजट के हिसाब से आप टूल्स लेके जाइए और अपना काम शुरू कर दीजिए। यही है जो आपको स्ट्रेंथ देता है। देखिए टोटल टोटल में इन्वेस्टमेंट अगर आप ट्रेनिंग वगैरह भी पकड़ेंगे, एक महीने की ट्रेनिंग, एक महीने का आपका जो भी इनकम है वो, और फिर आपका टूल का एक्सपेंस, इस तरह से आप किस स्टेज पर हैं, आपकी महीने की इनकम कितनी है, आपको हमारी फीस तो देखिए फिक्स है, लेकिन हर पर्सन की हर महीने की इनकम अलग-अलग होती है। तो इसी वजह से आपको ये भी डिसाइड करना है कि मेरी कितनी इनकम भी लगने वाली है उसके ऊपर, तो उस हिसाब से फिर आप टूल्स भी खरीदेंगे कि भाई कितना जल्दी रिकवरी होना चाहिए। तो उस तरह से एक एवरेज मैं बताता हूँ आपको, कोई एक नया पर्सन आता है जिसके पास फ़िलहाल के लिए कोई इनकम सोर्स नहीं है, तो उसका सत्तर से अस्सी हज़ार रुपये ट्रेनिंग वगैरह टूल्स वगैरह पकड़ कर उसका इन्वेस्टमेंट जाने वाली है। ठीक है, अगर ये आपके पास में हैं पैसे और आपको लगता है कि आप अपने एरिया में जहाँ पे आप काम करने वाले हैं वहाँ पे आपको काम रेगुलरली मिलेगा, तो बेशक आइए ट्रेनिंग लेकर जाइए। एक चीज़ का वादा हम करते हैं कि आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। यहाँ से जाने के बाद भी हम आप तक रेलेवेंट सारी इन्फॉर्मेशन आप तक हम पहुँचाते रहेंगे, इस बात की हमारी जिम्मेदारी है। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता है कि ये जो अमाउंट है मैं नहीं दे सकता हूँ, ठीक है, तो सिर्फ इसलिए कि दो महीने की ट्रेनिंग है, तीन महीने की ट्रेनिंग है या चार महीने की ट्रेनिंग है, ट्रेनिंग का पैसा मत देखिए, इसके साथ और इसके बाद भी एक इन्वेस्टमेंट आपको करनी है। तो मैं खुद ट्रेनिंग सेंटर चला रहा हूँ और उसके बावजूद मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि अगर आप ये बजट नहीं बना सकते हैं तो कृपया करके ये ट्रेनिंग मत कीजिए, क्योंकि ये स्किल्ड ओरिएंटेड ट्रेनिंग है। आपको उस्ताद से सीखने में कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। आपको फ़ायदा तभी होगा जब आपकी ट्रेनिंग अगले आने वाले 10-15 सालों तक के लिए तैयार की गई हो। तो ये चीज़ है दोस्तों। अब आपकी इच्छा है, आप जहां भी जाकर ट्रेनिंग लेना चाहते हैं वहां जाके आप ट्रेनिंग लीजिए, आपको जहां सही लगता है। मैंने आपको बहुत सारी डिटेल बता दी है जिससे कि आपको क्लैरिटी आ गई होगी। अगर हमारे पास आना चाहते हैं वेलकम, अगर आप हमारे पास नहीं आना चाहते, आपको लगता है कहीं और बेटर ट्रेनिंग मिलेगी, आप वहां जा सकते हैं, मगर इन चीज़ों का आप ध्यान रखिए। दूसरी एक और एक चीज़ है, ECM रिपेयरिंग एक टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के तौर पर लीजिए इसको। इसको आप ऐसा मत सोचिए कि शॉर्टकट मनी, शॉर्टकट मनी वाला प्रोग्राम नहीं है ये। शॉर्टकट मनी वाला प्रोग्राम लॉटरी होती है, ये लॉटरी नहीं है। इसके पीछे बहुत ज़्यादा दिमाग और शुरुआत में बहुत ज़्यादा पैसे भी खर्च करने पड़ते हैं, लेकिन साथ के साथ ये फील्ड रिवॉर्डिंग भी बहुत है। जैसे मैंने आपको बताया कि एक हफ्ते में उस 18 साल के लड़के ने अपनी पूरी इन्वेस्टमेंट रिकवर कर लिया, मगर उसमें दो चीज़ें थी। वो 18 साल का लड़का अगर अकेला जाता तो ये नहीं कर पाता, उसके पिताजी का पिछले 20 सालों का पूरा का पूरा वर्कशॉप वहां पे सेटअप था। तो इन सारी चीज़ों को भी हमको ध्यान में रखना पड़ता है। मैंने सारी चीज़ें आपको बता दी है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप में से 50% से ज़्यादा लोग जो है हमारी वीडियोस देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं। पहले वीडियो हटाने से पहले पहले सब्सक्राइब कीजिए एंड उसके बाद वीडियो को एंड कीजिए। लास्ट में अगर आप अभी यहाँ तक रुके हुए हैं तो आपको एक चीज़ और बता देता हूँ कि ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को एक बहुत बड़ा धमाका होने वाला है ऑटोमोबाइल लर्निंग के स्पेस में, और वो धमाका हम करेंगे, उसके लिए आप वेट कीजिए, बहुत ही बड़ा धमाका होने वाला है। Thank you so much दोस्तों, जय हिंद।